हेलो फ्रेंड्स में पर्दिप चौहान आपका स्वागत कट्राम बंतर रही हूं मैं जैसे कि आप जानते हैं कि महां दिली पुलिस की क्लाइस से चल रही है उस महां न्यू टॉपिक स्टार्ट हुन जा रहा है साधरन व्याज यानिकी सिंपल इंट्रेस्ट तो चलते हैं इस पर पास होता है बाई बरिजंट टायम में जो पैसा आपके पास है उसी मेरेसा कटी लगाओ या जो मेनं पैसा अँटाल Whether पास पैसा कितने पर्सेंट पे लगा रहे हो ऊसको कहते हैं कितने टाइम के लिएप पैसा उसको दे रहे हो हो यह अग्यानि सम हैरे मीज़ार के यह raelोरा ऐसे इसको बिलेहें मतला सिंपल से हैं क्या आप सा रूपय यह एक कोई बंदा ऐसे आपको एक महीने बाद मैं आपको 110 रुपे इसको दूंगा तो उस पर आपको ब्याज किता लगाया आपने 10% का तभी तो 110 रुपे मिला वही चीज होता है उसके बादा साध्रानम ब्याज जैसा कि मैंने आपको बताया एक सिंपल सा चीच की 100 रुपे आपके पास थे और किसी ने मांगा कि यहीmas day मुझे 100 रुपे मैं आपको 110 रुपे दूगा तो आपके पास 10100 रुपे थे तो आपके पास पहले 100 रुपे थे अ आपको तेने इक बार मतला वो बंद़ा जो वेक्ति ए वह आपको पैसा दे दिय वापस तो 110 लुपे आपको दिया तो अपके आप 100 लुपे बैते आप 110 लुपे कितने का profit हो रहा है दस रूपए का GDPR का profit हो रहा वही सब्सक्राण व्याज कर दशतर आपको मिला क्यों मिला क्योंकि इनके करन कुछ समय लिया कुछ प्रिया assez को और वह कुछ पढ़के पैसा एक आपको मिल गया यह होता था Ribous इसके वादा आता है जूंदम यह तो टोटल एमाउंट क्या होता है सिंपल सिंपल बताऊं तो आपके पास 100 रुपए थे वहीं सो रुपए तो थे उसके 10 रुपए का साधान या अपने ले लिया दस रुपए एक्सटर कमा लिया टोटल पैसा आपके पास कितना हो गया 110 रुपए यही होता हमारा मिस्र धन यहां कि यहां कि किलिया तो आगे बढ़ते हैं अगा आता है बेसिक फॉर्मूला होता है फॉर्मूला समझ दिजिए यह ट्रिक्स समझ दीजिये जो आपको मोंन करें वो समझे में कॉंसेप्ट वही होता है क्या होता है पी बराबर के ऐसा ही बराबर शने का एसा अ सधार्ण ग्याज प्यातर होता है या तो आप ऐसा कर लो हुए दो मुंसेप्स खत्म करने करने का मतल McNamay आपने शानिभ आपने चलता है क्या होता है मैं आभी को बताया ये मैंने वताया कि प्रिंस्पेल या मूलधन यह रेट आप इंट्रेस्ट यह ने कितने पर आपने पैसा लगाया और यह टाइम बस इतना ही खेल है इसका पूरे प्राम यह खेल आपने खेल लिया तो समझ लीजिए आपने साधान व्याज खतम कर लिया चलिए कोशन पर आते हैं जिससे कि आपको और डिटेल अच्छे से समझ आ जाए और दिक्कत ना आए चलिए पहला नमबर कोशन का कह रहा है कि यदि पत्चीस सो रुपए काव आट परसेंट वार्षिक दर्ष से साधान व्याज पर चार वर्षों के लिए निवेश किया जाता है पत्चीस सो रुपए उसके पास होंगे आट परसेंट वार्षिक वार्षिक यानि कि साल में यानि साल भर के लिए उसने आट परसेंट की दर्ष से चार वर्षों के लिए निवेश किया यानि चार साल के लिए उसने जमा किया तो चार साल वाद उसको कितना ब्याज प्रा मुझको दिया है आठ परसेंट यह तो दिया है टाइम हमको दे दिया है चार्ट साल का तो ऐसा ही आप निकाल लोगे कोई दिक्कत हो तो बताओ इसमें को निकाल लेंगे तो ऐसा ही का फॉर्मुला मैं आपको बताया था एसा आए बराबर पी इंटू आर इंटू टी बटेसो ब यह परसेंटेज होताए वो बटेस्वो में आ जाता नीचे यानि सआई बराबर पचीशौ इंटू आठ इंटू चार बटेस्वो यानि कि दो जीरो से दो जीरो कैंसेल हो गया participar अपकीश इंटू आठ इंटू चार बराबर आठाशो या ऐसा है हमारा जोग हो गया उसको ब्याज कितना मिल्ला बत्चिस सो पे चार सालवड आठाशर पर उसको मिल रहा है के लिए इसमें कोई डौट हो तो बताओ इसमें कोई दया को डौट कोई डौट नहीं होना चाहिए बिलकुल मैंने फॉर्मुला रखा केवल और आंसर मैंने निकाला चलिए आके चले चलिए सकंड नंबर कुर्ष्ण कि सकंड नंबर कुछ ऐसा ही है देखिएगा कि क्या कह रहा है तीन हजार रुपय का का नो परसन्ट वाडशिक वीयाज कि 10 से 3 वर्सों के लिए साधारेण क्या होता यानि पी बरावर मुझको दे दिया है कि र понятно पिंट्रेस मुझको दे दिया है नो पर elements के तो qual गाशिन और अ तुछyal है ँमारी आ जाएंगा कि यहीं नो गहर फोगा दो जिरो कैंसे तीन इंटू नो तरी सताइस बराबर आट सो दस और यही इस कांसर हो जाएगा बिल्कुर सिंपल सा था अराम साथ निकाल सकते हो यह सस्ट कोशन में पूछा गया सस्ट का पेपर जो आया था उसमें यह कोशन आया हुआ है चलिए थार्ड नंबर क्यों कि तीसरा नंबर कोशन क्या कर रहा है एक्की सो की धन रासी दो वर्सों में साधायन व्याज एक मिनिट्ट चौथा यह सड़ी तीसरा देखिया पहले चौथा वाद में देखिएगा आट सो रुपए की रासी तीन वर्सों में साधायन व्याज पर 920 हो जाती है वह उसके पास 800 रुपए थे तीन वर्स बार उसके पास 920 रुपए हो जाते हैं यदि तीन वर्स तीन परसेंट वर्स बढ़ा दी जाती है तो समान अवधी में वह रासी कितनी हो जाएगी तो हम एक बात बताओ पहले कि आपके पास पैसा है समझी को बात को पहले आपके पास 800 रुपए हैं 800 रुपए तो वह कुछ पैसा मतलब द्याज लगा रहा था तो 920 रुपए दे रहा था वह किलियर अब 800 रुपए तो आपको मिल रहे थे 800 रुपए आपके पास थे टोटा उसी पर 3% और बढ़ा दिया जाए जो पैसा आपको मिल रहे उस पर 3% और बढ़ा दिया जाए तो पहले तो यह देखना पड़ेगा कि 800 का 3% कितना निकलेगा जो पैसा निकल के आएगा वही उसमें जो आपका मेल पैसा है जो 920 हो जा रहां कितने साल के लिए कि तीन वर्स में जर्थी यह कि बात कर रहा है यह हमारा जो है वर्तमान का है कि मैं यह मान के चला मैंने कि 800 रुपए मैंने लगाया और मुझे 920 रुपए मिल गए तीन साल में अब यह कह रहा है कि यदि 3% बढ़ा दिया जाए तो 3% किस पर बढ़ेगा 800 रुपए पर बढ़ेगा 800 रुपए आपका है उसी पर तो पैसा पर बढ़ेगा क्या लग बढ़ेगा उसी पर बढ़ेगा यानि 800 पर तीन परसेंट बढ़ा दिया गया किते साल के लिए तीन साल के लिए अवधी समान कहा रहा तो कितना जाएगा 800 इंटू 3 इंटू 3 बटे सो दो जीरो से दो जीरो कैंसे नो नो और नो तिन तिक का नो नो अटेग बहत्तर अब उसको क्या है बहत्तर रुपए एक्स्ट्रा मिल है यह एक्सट्रा पैसा यह दो चायता के लिए एक्स्ट्रा पैसा और तक यह बढ़ा जाएगा यह लखंट मिल रहा हैं अभी नो सो चार्व हमें एक सना मिल मिल रहे हैं उसधर हैं कुर्ण रपांगोर यह उतने जिसना 12 कितना हो जाएगा दो नौ और नौ यह इसका अंसर वो चलता वह वर्तमान में हमने देखा कि तीन साल में 920 सुपर तो मिल रहे हैं वह तो मुझे कंफार्म है कि 920 मिल रहे हैं बट बढ़ा दिया गया तीन परसेंट तो आठ सुपर और तीन परसेंट मिलने लगा पहले तो कुछ ब्याज देकर 5 Haven 920 रहा था वह दो वांते हैं बात बट इसी पे इसने और बढ़ा दिया तीन परेंट ठीट पर्सेंट तो इतिन्पर क्योंने परसेंट हाँ आप देखें एकीस सो रुपे की धन रासी दो वर्सों में साधायाण व्याज पर 292 रुपे हो जाती है यदि व्याज दर एक परशन घटा दी जाती है तो उसकी नई व्याज क्या होती है कि चातब्मर पूर्शन कि एकीस सो रुपे उसके पास थे कि किसुए यां तो उसको क्या रहा है कि दो वर्सों में तूंए यह में कितना थेएस्बन किता मिलने रावन रुपा है तेज सुबाद रुपए उसको मिल जा रहा है यह तो कोई डॉट यह तो बताओ कोई डॉट नहीं रहा कि अब यह बात बताओ कि इसा ब्याज किता मिल रहा है जो परजैनस में आपको भी लिग रहा है तो फॉब और तूब 292 रुपे उसको भी आज मिल रहे हैं अभी घटाया ना बढ़ाया गया कुछ भी नहीं किया गया अब बात को समझेगा मेरा पास टोटल 2100 रुपे हैं इसी में यदि एक परसंट में घटा दूं और समान अउधी की बात करूं दो साल के लिए बात करूं तो क्या होगा तो 2100 यहीत होगा यानिके 222 पर मुझे ब्याज मिल जाएगा अब घटाने की बाद कर रहा है घटाया गया तो पहले तोस safer घटाने बयानी सुपें मेरा घट जाएगा घट जाएगा में घटी तो जाएगा 42 रुपए में 42 घटा दिया गया तो कित्ता जाएगा 210 रुपए इसका अंसर आँ जाएगा यह वर्तमाम की बात कर रहा है और यह घटाने के बाद आ रहा है घटाने में अले सुपए घटा दिया गया तो 210 रुपए मारा आठ जाएगा तिलिया कोई डाउट वह सबसे पहले तो हमें यह पता करना पड़ेगा ना कि उसका पैसा कित्ता निकल के आ रहा है घटाना है बढ़ाना वो तो बात की बात है पहले तो में परसेंटेज का निका पांचवा नमबर देखने से पहले थोड़ा से इसमें इंक डालते हैं फिर आगे बढ़ते हैं हाथ देखें पांचवा नमबर देखते हैं पांचवा नमबर बड़ा प्यारा कोश्चन है समझेगा नहीं तो समझ नहीं आएगा वह देखें क्या लिखा है किसी धन्राशी पर 33 स्याई 3 बटे 4 परशंट प्रती वर्ष के दर पर 2 स्याई एक बटे 3 वार्षिक ब्याश्च से 210 सुपय है तो वहाँ धन्राशी कितनी है मुझसे पूछ क्या रहा प्रिंस्पेल पांचवा नमबर जो कोशन है पी हमसे पूछ रहा है कि एसाइन मुझको दे दिया है किता 210 वार्षिक दर्ष है यानि कि रेट ऑप इंट्रेस्ट मुझको कह दिया थ्री स्याई 3 बटे 4 परशंट परशंट तायन किता दे दिया धाई साल का एक बटे यह वाटे दो चाही एक बटे तीन वर्ष तो जैसा बैर व्याट पार्मुला पताया था उस फॉर्मुला पर रखलो आपकांसर निकल के आ जाएगा तो पी इंट्यू आर इंट्यू टी बटे सोब बराबर ऐसा यह तो बताया का मैंने यह बताया था ना यह बताया पी मुझे निकालना है इसको हम यह जोल करें तो कितना हो जाएगा तिन चोग 12 12 तिन 15 15 बटे 4 परशन यह कितना हो जाए तिन दूना 6 7 बटे 3 परशन अधिन हो जाएगा यानि कि 15 बटे 4 परशन इंटू 7 बटे 3 यह तो होगा बटे 100 यह परसेंटेज हट जाएगा तो 100 नीचे जाएगा कोई दिक्कत नहीं परसेंटेज ही तो में अटाना है अटा दिया गया बराबर 210 रुपर किलिया अब उमें एक बात बता दू जिससे जो कट रवकाट दीजे इससे ही कैंसिल जाएगा किती बार 55 यह तो होगा यह होगा ना तो पी बराबर हमारा क्या जाएगा 24 रुपर काट के आप देख लो आंसर यह आएगा कि शाह से यह कर जाएगा शाथ रिखेस कि अब मंट्रीप्लाइब कर लो आजया आएगा पाल से लिए यह कोई डाउट आप चाहता इससरे भी काट दो 20 बार कर कोलो मंट्रीप्लाइब कि लिए ने ने ये उपर जाएगा ना जाएगा यह निकतेगा यह स्वाई पर आगे बढ़े कुछ भी नहीं था बस मैंने मंटिपलाई किया और अंसर मैंने निकाला आगे बढ़े छेटवा नमबर कोश्चन यहीं को यदि सिम्पल वेर में आया हो तो यह को प्रिक होती है उस ट्रिक पर हम बताएं गया वो ट्रिक समझेगा बहुत प्यारी ट्रिक है समझेगा कि कितनी धनरासी 6 वर्सों में 4% वर्षिक सादार्ण ब्याज कि दर्शे 496 रुपे हो जाएगा कि लिए चब चब आप देखिए को तो डायरेक्ट वो फॉर्मूले लगा दो तब भी आंसर आइगा नहीं तो एह पर ट्रिक बतार है माना प्रिंसपल हमारा 100 रुपए है किट्ना है कि थे हैं हमारा सो Państ आप कि आप च्छा बळसों में चार पर्षिंट कि दर से से चब्रत में 4 पर्षिक दर से कितना हो जाएगा चौबिस पर्शेंट यहित होगा नहीं हुट हिए सोगे बितम के इंपरशेंट किस चॉब्याइद जाएगा एक्सो चॉब्षान योजे को जाएगा Gndt चार सु रुपे हो जाएगा यही हमारा पिंस्पेल आ जाएगा कि लिया कि लिए यह बताओ कि कहने का मतलब समझेए कि 100 रुपे मेरे पास है उसपर 24 का मैंने लाब लिया यानि ब्याज लिया मैंने तो 124 बना बट कोर्शन का मुझा तो सीधा सीधा कह रहा है ना कि चार सुच्छेयंबे रुपे हैं इससे चार गुना तो ऐसे यह भी चार गुना हो जाएगा 400 हो अब कि साको नमबर क्या कर रहा है यहां से थोड़ा सच्छेयं होता है कोशन संभी पहले तो यह समझेए बात वान वाइट तू है तो मैंने आपको प्रॉफिट लॉस में यही बताया था कि नीचे वाली वाल्यू हमारी टोटल होती है होती है ना बताया थे ना तो इसी को क्याति है यह तो हम सब्सक्राइब या तो फेस है को लाव में लेके चलते है लाव होता है यानि कि लाव का होगा उसको भीतित में आज की बात करें तो प्रिंस्पल इंट्रेश्ट है तो उसको लाब का वोगा जो पैसा है उसी के उपर वाला लाब होगा क्लियर बात कोई डाउ नो ठीक है बस इतना ही होता है यानि यह जो हता हमारा ऐसा ही होता है यह लावी तो ले रहा एक तरह से दो रुपए पर एक अब चाहका नंबर देखिए आपको क्लियर हो जाएगा विल्कुल अब कि सेवन नंबर क्या कहला है यदि किसी धन रासी पर तीन वर्सों के लिए साड़े बारा परसेंट की दल से लगा साधान भ्याज मूल धन से 3500 रुपए काम है तो मूल धन और ऐसा ही ग्यात करिए सम अब प्रिंस्पल है और एसाई है हमारे पास वह साफ साफ क्या कह रहा है कि 3500 रुपए काम है किसे मूल धन और एसाई से अब पहले तो यह बताओ साड़े बारा परसेंट की दर्ष से तो साड़े बारा परसेंट कितना होता है आप बता एक बटे आठ यहां मारा यह जो न यानि आठ हमारा प्रिंस्पल हो गया एसाई हमारा कितना एक लेकिन यह एक वर्स को रहा है वे किरहा है यह प्रिंस्पल तक cię का डो क्या प्रिंसपिल होता जाएक अर्स तो नहीं चैन्ज होसे घाई तो मिलता है दूसरे साथ इसको एक रुपै मिलता है तो तो तोब की मिलते हैं यदि आठ रुपए उसका प्रिंसपिल हो गया और उसको क्या है 3 उसको ऐसाई मिल रहे होंगे यह पहले उसकе तो कम है और यह सी में तुलला की गई काम पॉर्ट है तूस्च करणे तुब Folk नहीं किसा है क्किन尊uminे किए वह पांच नहीं कितना कयाता 25 सो इससे सांसो ज़्यादा मेलेय तो सैजिभ वह शॉथों किप्रहा सरेया संपना किकितना रूपय और मेले और हमारे ये भी कितना 700 ज्यादा हो जाएगा तो आठो से चपन चपन सो रुपए होंगे टोटल और 2100 रुपए ऐसा ही मिल रहा होगा ये दोनों इसके अंसर हो जाएगा क्लिए कोईड़ाओ पर समझे बात को कि के παटर प्रिंस्पेल वहारा चेंज नहीं होगा वह जब देंगे तो वहाराuses going कर दो दूसरे साल मिलेगा बट यह साधार्ण ब्याज की बात कर रहा है तो पहले साल एक रुपे मिला होगा तो दूसरे अभी साहि से कितना कर रहा कोशन का रिखती 300 क्षिसों ऐसे सा्थ लग्10 जएदऑ जब यह साफ सो गुना ज़ाद होगा ग्र्टैश्पा पैट तो सय्साब ज़्याद होगा और यह अधर can युद और को tapping आठो नमबर भी ऐसा ही है आपको दिख्कत नहीं आएजिए इसे कुश्ण होना है आठो नमबर क्या करें किसी धन पर चार वर्सों के लिए लगा साधान भी आज मूल धन से साधान भी आज ज़िए इसे रूपए कम है यदि दर सो शोला से दो बटे परशंट हो तो मूल धन में साधान भ्याज जग्याद करो वही चीज़ प्रिंस्पेल और अशाई कि इता कहरा है शोला से दो बटे परशंट यानि कि एक बटे छे यानि हमारा छे है छे तो मारा मूल धन है कोई डाउट नहीं पिंस्पेल हमारा उपर वाला हमारा साई है वह कितने साल के लिए बात करें चार साल के लिए चार वर्स के लिए तो पहले साल उसने देखा तो एक मिला दूसर साल देखा तो फिर एक मिला तीसर्था फिर एक रुपए जोटेल में टोटालकिने चार रुपबर मिले यानि एसा ही उसको चारूंपर मिले देखा गया तो इसकित्था क्म दो क्योंब में बट कोषिंशन का अनुसा साफ साफ ये कद आए इससे कितना गुनाव एसे यही ग्यारह सो गुना हो जाएगा कितना हो जाएगा चानखारति सो कि और यहीं हमारे अंसर जाएगे कि लिया आगे-बढ़े बहुत प्यारे-प्यारे कुश्वन हैै मजा अजा consistent आपको करने में आठान नमबर समझ आया चले आगे चले आगे चलते हैं नाइफ नमबर होशन क्यों कि आप कि आप कि पर उप कि दन पर साधाराण भ्याज और पहले दो वर्ष〜 के लिए चार पर और अगले चार वर्षों के लिए 6 और तीन वर्ष बाद 48 है अगर साधाराण भ्याग सेटे पहले सुपे उपके क्या ओगा बहुत प्यारा कॉश्ण में सभेगा जैसा है जैसे जैसे वह क्या रहा है बस आप करते जासे में आप का ainsi अशर मिलाएगा पहले क्या पहले दो बर्सों के लिए दो बर्सों के लिए मैं तोटल उसको 8परसं है कि लिए 4 वशर के लिए 6परसंट 45 शचब 24 के लिए उसके बाद क्या करें तीन वर्स बार 8% है यह तीन वर्स बार 8% यानि आठकरी 24 के लिए तो टोटल जो परसेंटेज पर आया जो टोटल हमारा रेट आप इंट्रेस्ट है और समय है वो कितना आ गया 56 परशेंट क्लियर आपको अभी अभी मैंने बताया पी इंटो आइन्टो टी बराबर ऐसा ही होता है होता है ना बास खेल खतम पी इधर आगया 56 परशेंट बराबर 1120 यह तो है जाएगा दो यह तो जाएगा तो पी बराबर हमारा क्या जाएगा दो हजार और यहीं इस कांसर हो जाएगा देख लिए यह चेक कर लो कोई आपको दिक्कत ना है जिसे वापस समझ लो वह कहला पहले दो वर्सों में दो में 4 परसंट ब्यक्रीज साथ 4 वर्सों में द में चाशेंट की ब्याज कि दरसे 24 निया तोered हमारी तूटल हमारा जो आ गया दिता आइए शपकरफ परशेंट पे यह तो पी हमें निकालना होdt ह dele इंट्रोड ग्यारफ बीस हमें ऐसा ही दे दिया था तो दोस्तों आज की क्लास आपको अच्छा लगाओ एक लाइक चरूर करिएगा अभी तक जिन्हों लेके नेक्स टाइम लेके अब इसका मोडिडिर्ट कोशन आते जाएगा बहुत प्यारे प्यारे कोशन आएंगे बने रहे हमारे साथ कंट्यूनियू मिलते हैं नेश्ट क्लास में आजके इतने रखते हैं ठेंक्यू